हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो डिवाइसेस के Jio SIM not showing problem के बारे में। अगर आप लोग अपने फ़ोन में जियो का सिम कार्ड यूज़ कर रहे हैं और वो शो नहीं कर रहा है तो इसका मैं आप लोग को सॉल्यूशन इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, तो थोड़ा बहुत आप लोग यहाँ पे ध्यानपूर्वक बातें समझिएगा मेरी। देखिए यहाँ पे दो टाइप के डिवाइस है ओप्पो के जिसको मैं कवर करूँगा। एक ऐसे डिवाइस रहते हैं जिसमें आप लोग को डुअल फोर जी देखने को मिलता है और कोई ऐसे डिवाइस रहते हैं जिसमें आप लोग को सिंगल फोर जी देखने को मिलता है, सिंगल ओल टी देखने को मिलता है। जिसमें देखिए सिंगल डिवाइस में क्या रहता है, सिंगल ओल टी का ऑप्शन ऐसे डिवाइस में रहता है जिसमें आप लोग एक ही सिम कार्ड जियो का यूज़ कर सकते हैं, दूसरा आप लोग मतलब माफ़ करना एक ही सिम कार्ड आप लोग फोर जी यूज़ कर सकते हैं, दूसरा आप लोग फोर जी यूज़ नहीं कर सकते। मतलब अगर फोर जी सिम कार्ड है तो वो बंद दिखाई देगा। कहने का मतलब ये है कि दोनों जो डिवाइस है, देखिए आप लोग का अगर device four G plus four G मतलब दोनों ही स्लॉट फोर जी के हैं तो आप लोग के फ़ोन में फोर जी सिम काम करेगा दोनों डिवाइस में, मतलब दोनों स्लॉट में काम करेगा। बट अगर आप लोग का phone four G plus three G है, four G plus two G है, तो उसमें क्या रहेगा कि सिर्फ एक ही स्लॉट जो है फोर जी का काम करेगा। दूसरा सिम अगर फोर जी आप लोग यूज़ भी कर रहे हैं तब भी वो सिम कार्ड बंद नज़र आएगा। आप लोग समझ गए होंगे कि अगर आप लोग के फ़ोन में देखिए डबल फोर जी होगा ना तो दोनों सिम कार्ड प्रॉपर तरीके से काम करेंगे, फोर जी में शो करेंगे। बट अगर सिंगल स्लॉट ही फोर जी का होगा तो एक ही सिम कार्ड फोर जी में स्लॉट काम करेगा, दूसरा वाला अगर फोर जी डाले भी होगे आप लोगों ने तो भी वो शो नहीं करेगा। तो यहाँ पे आप लोगों का डाउट क्लियर हो चुका होगा। एंड देखिए इस टाइप मतलब मैक्सिमम जो प्रॉब्लम्स रहती है गाइस इसी टाइप से आती है कि लोग बोलते हैं कि भाई मेरे फ़ोन में अगर मैं ये सिम कार्ड चालू कर रहा हूँ तो वो सिम का ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। तो देखिए अगर डुअल स्लॉट फोर जी के हो गए तो, तो ही आप लोग दोनों सिम कार्ड को एक साथ यूज़ कर सकते हैं। अगर एक ही सिम कार्ड फोर जी आप लोग का एक ही स्लॉट फोर जी है तो अगर आप लोग दो सिम कार्ड भी फोर जी अपने फ़ोन में डाले होगे तो भी एक ही काम करेगा। ओके, मैं आप लोग को बहुत बार रिपीट करके बता रहा हूँ क्योंकि पूरा समझ आना आ जाना चाहिए। ओके, ये हो गया। और सेटिंग्स की बात करेंगे जो जिस डिवाइस में आप लोग को डुअल फोर जी सेटअप देखने को मिलता है उसमें आप लोग को ऑल टी वगैरह का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। ओके, जैसे कि ये जो मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ जिसमें आ, मतलब O L T O L T E, तो देखिए जैसे इस डिवाइस में नो रिजल्ट आ रहा है, जैसे कि ये जो फोर मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ अब वो डुअल फोर जी है। ओके, मैं दोनों सिम कार्ड फोर जी का यूज़ कर सकता हूँ। तो आप लोग को सिंपली क्या करना है, डुअल फोर जी को तो आप लोग को प्रॉब्लम आएगी नहीं, हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ मैं। और अगर आप लोग का फ़ोन सिंगल फोर जी है तो आप लोग को सिंपली और सिम कार्ड पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है आप लोग को, और यहीं पे ऑप्शन मिलेगा ओल टी का। ओके, तो यहाँ से आप लोग को ओल टी सेलेक्ट कर लेना, तो आप लोग के फ़ोन में वो सिम कार्ड शो करना स्टार्ट कर देगा। ओके, और, और भी दूसरी प्रॉब्लम्स हो सकती है, जैसे कि अगर आप लोगों ने सिम कार्ड पे क्लिक किया, अगर आप लोगों ने इसको डिसेबल रखा होगा, डिसेबल रखा होगा तो देखिए आप लोग के फ़ोन में सिम कार्ड काम नहीं करेगा। ओके, तो आप लोग को सिंपली इसको इनेबल कर लेना है, दोनों स्लॉट को आप लोग को इनेबल कर लेना है, इससे भी आप लोग के प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। ओके, और ये तो ऐसे मिनिमम लोगों के साथ इस टाइप की प्रॉब्लम आती है, बट हाँ जो मैंने आप लोगों को पहले बताया हूँ वही मैक्सिमम प्रॉब्लम्स आती है, उसका भी मैंने आप लोगों को डाउट क्लियर कर दिया हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.